इंसान की समझ। पहला, इंसान की समझ सिर्फ इतनी है कि जानवर कहो तो नाराज़ हो जाता है और शेर कहो तो खुश हो जाता है। दूसरा, इंसान ना कुछ हंसकर सीखता है ना कुछ रोकर सीखता है। जब भी कभी अलग सीखता है तो या तो किसी का होकर सीखता है या फिर किसी को खोकर सीखता है। तीसरा, शाम सूरज को ढलना सिखाती है, शम्मा परवाने को जलना सिखाती है। गिरने वालों को तकलीफ़ तो होती है पर ठोकर ही इंसान को चलना सिखाती है। चौथा, अच्छे विकल्प देने पर भी लोग प्रायः नहीं बदलते। लोग प्रायः तभी बदलते हैं जब उनके पास कोई विकल्प नहीं होता। पांचवा, समझ ज्ञान से ज़्यादा गहरी होती है। बहुत से लोग आपको जानते हैं परंतु कुछ भी आपको समझते हैं। छठवां, कुछ लोगों को इज्जत रास नहीं आती, जब तक उन जैसा ना बन जाओ उन्हें समझ नहीं आती। सातवां, जवाब तो हर बात पर दिया जा सकता है मगर जो रिश्तों की अहमियत ना समझ पाया वो शब्दों को क्या समझेंगे। आठवां, खुद की समझदारी ही अहमियत रखती है, वरना अर्जुन और दुर्योधन के गुरु एक ही थे। नौवां, डूबता है तो पानी को दोष देता है, गिरता है तो पत्थर को दोष देता है। इंसान भी बड़ा अजीब है, कुछ नहीं कर पाता तो किस्मत को दोष देता है। दसवां, किसी इंसान की आदत देखनी हो तो उसे इज्जत दो और फितरत देखनी हो तो उसे आज़ादी दो। किसी इंसान की नीयत देखनी हो तो उसे कर्ज दो और उसके गुण देखने हो तो उसके साथ खाना खाओ। किसी इंसान का सब्र देखना हो तो उसे हिदायत देकर देख लो और उसकी अच्छाइयाँ देखना हो तो उससे सलाह ले लो। धन्यवाद। ये विचार अगर आप लोगों को पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।